हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे। जैसा कि अपने पिछले लेक्चर में हमने Communication Skill के, जो कि हमारा एक इंपॉर्टेंट पेपर है, उसके सेकेंड यूनिट के बारे में, एप्लीकेशन ऑफ ग्रामर के बारे में पढ़ना शुरू किया। आपको मैंने बताया कि उसमें कौन-कौन सी चीज़ें आएंगी और उसके बाद हमने आपको ये बताया कि कौन-कौन सी चीज़ें हमको पढ़नी है, जिसमें हमने नाउन बताया आपको, प्रोनाउन बताया, वर्ब बताया, ये सारी चीज़ें हमने अभी तक कवर कर ली हैं। तो आज हमको करना क्या है, आज हमको एडवर्ब के बारे में जानना है। आज हम पढ़ेंगे किसके बारे में पढ़ेंगे, एडवर्ब के बारे में पढ़ेंगे। भाई एडवर्ब है क्या, ठीक है, तो एडवर्ब है क्या ये जानेंगे, मीन्स डिफिनेशन क्या है उसकी, मीनिंग क्या है उसकी, कितने उसके भाग होते हैं, काइंड्स ऑफ एडवर्ब, उसको यूज करने की जो स्थिति है, पोजीशन ऑफ एडवर्ब, और फिर उसके बेस्ड आपको क्वेश्चन बताए जाएंगे कि कैसे, कौन से क्वेश्चन में कहां पर एडवर्ब है, या कैसे हम उसको इंट्रोड्यूस करेंगे, कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे, is there any adverb in the sentence और नॉट। और उसके बाद जब सारी चीजें अभी इस लेक्चर में फिनिश हो जाएंगी तब आपको इंपॉर्टेंट टास्क भी दिया जाएगा, और किस रूप में होगा वो टास्क, क्वेश्चंस के रूप में होंगे, और जिसे आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में बताना है। आप क्या करोगे, आप पूरे के पूरे सेंटेंस को पढ़िएगा और वहां से फाइंड आउट करना है हमको कि उसमें कौन सा फिगर ऑफ स्पीच, कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच यूज हुआ है, और मोस्टली आपको ये बताना है कि उसमें या उस पूरे सेंटेंस में जो कि आपको टास्क के रूप में मिला है उसमें एडवर्ब कहां पर है। तो चलिए आज का यह लेक्चर शुरू करते हैं, किससे, हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक, हमारे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक एडवर्ब के साथ। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं एडवर्ब है क्या, दिस वन एडवर्ब। चलिए बच्चों देखते हैं एडवर्ब क्या है, एडवर्ब आप किसको कह सकते हो, इसकी डेफिनेशन क्या है। तो सबसे पहले यहां पर अगर बात एडवर्ब की करें तो इसकी हिंदी होती है क्रिया विशेषण। एडवर्ब क्या है बच्चों, एडवर्ब है क्रिया विशेषण, ये क्रिया विशेषण। अब आप जान लीजिए कि किसी भी चीज का, जनरली किसी भी चीज को हम उसके नाम से पहचान सकते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि नाम के अकॉर्डिंग हम एक अंदाजा लगा सकते हैं, एक गेस कर सकते हैं कि अगर इसका नाम ये है, क्रिया विशेषण है, तो इसमें हमें कौन सी चीजें मिल सकती हैं। अब क्या करेंगे, हम इसको अपना शब्द दे दें। क्रिया आपको बताया जा चुका है क्रिया क्या है, अरे विशेषण यानी विशेषता जो बता रहा है, तो जो दोनों से मिल करके बन रहा है वो हमारा क्या हो गया, क्रिया विशेषण। तो अगर हम इसको डेफिनेशन के रूप में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, डेफिनेशन ऑफ एडवर्ब क्या हो जाएगी, an Adverb, an adverb is a word. Adverb क्या है बेटा? Adverb is a word which और that modifies, that modifies, और ये मॉडिफाई किसको करेगा? एडवर्ब किसको मॉडिफाई करेगा? वर्ब, एडजेक्टिव, एडजेक्टिव और another adverb. This one is the definition of adverb. ये चलिए, तो आपको बता क्या दिया गया कि एडवर्ब हिंदी क्या है इसकी? क्रिया विशेषण। और क्रिया विशेषण हम कहते किसको हैं? मींस जो क्रिया की विशेषता बताए वो क्या है? हमारा क्रिया विशेषण है। अब यहां पर आपको क्या बताया गया? An adverb is a word, an adverb is a word which modifies verb, adjective और another adverb. Means adverb एक ऐसा शब्द है जो किसकी विशेषता बताएगा वाक्य में, सेंटेंस में आए हुए वर्ब की विशेषता बताए या फिर सेंटेंस में आए हुए एडजेक्टिव की विशेषता बता रहा हो, और अ-, अथवा सेंटेंस में आए हुए किसी दूसरे एडवर्ब की विशेषता बता रहा हो, तो वो हमारा क्या है? एडवर्ब है। और अगर इसको इन सेकेंड सेंस कहें then we can say that adverb is a word that modifies all parts of speech except noun और pronoun. This is the second definition of adverb which we can say about it. What? An adverb is a word that modifies what? All parts of speech except noun or pronoun. मतलब जो एडवर्ब एक ऐसा शब्द है जो वाक्य में या जो किसी भी पार्ट्स ऑफ स्पीच की विशेषता बताने का काम करता है, और किसके अतिरिक्त? नाउन और प्रोनाउन को छोड़कर। तो जो नाउन और प्रोनाउन को छोड़कर किसी भी नाउन, प्रोनाउन और इंटरजेक्शन को छोड़कर किसी भी पार्ट्स ऑफ स्पीच की जो विशेषता बताए उसे हम कह देते हैं एडवर्ब। अब ये हो गई हमारी डेफिनेशन कि एडवर्ब है क्या, किसे हम कहेंगे कि ये एडवर्ब है। अभी एग्जाम्पल देख लेते हैं एडवर्ब का कि जब हम जैसे कैसे पता चलेगा कि ये एडवर्ब है, कैसे पता चलेगा कि ये वर्ब की विशेषता बता रहा है कि नहीं बता रहा है। तो मान लीजिए कोई सेंटेंस है, जैसे कह दिया गया she walks slowly. This one is the sentence, she walks slowly. अब जैसा कि हमने पढ़ा है, क्या पढ़ा है भाई हमने? हमने पढ़ा है कि कैसे सेंटेंसेस का डिवीजन होता है, कहां पर सब्जेक्ट है, कहां पर वर्ब है। तो अगर हम इसको देखें तो यहां क्लैरिफाई कर सकते हैं कि यही हमारा वर्ब है, क्योंकि वर्ब आपको पढ़ाया भी जा चुका है, समझाया जा चुका है कि वर्ब है क्या। तो ये हमारा वर्ब हो गया क्या, वॉक्स। अब आप एडवर्ब क्या कहता है आपका कि जो वर्ब की विशेषता बताए वही क्या है, एडवर्ब है। कैसे विशेषता बता रहा है भाई? शी वॉक्स, वो चलती है, और उसके चलने का जो ढंग है, उसके चलने का जो तरीका है वो कैसा है, स्लो है, स्लोली चलती है। मतलब यही जो स्लोली है, दिस इज कॉल्ड एडवर्ब. यही एडवर्ब है। क्यों है? क्योंकि ये उसके चलने के ढंग, उसके तरीके के बारे में बता रहा है। और जो नाउन को मॉडिफाई करे, जो नाउन के बाद, सॉरी, जो वर्ब को मॉडिफाई करे, जो वर्ब के बारे में बताए, जो वर्ब की विशेषता बताए, वही क्या हो जाता है बच्चों, एडवर्ब हो जाता है। तो ये हो गया एग्जाम्पल। किसका एग्जाम्पल हो गया? एडवर्ब का। या एक आध एग्जाम्पल और देख लेते हैं। She sings, she sings the songs sweetly, like this. तो यहां पर भी एडवर्ब है और वो कहां है, ये है। क्यों है? क्योंकि ये विशेषता बता रहा है। किसकी विशेषता बता रहा है? वर्ब की बता रहा है कि वो गाती है, द सॉन्ग्स, गीत गाती है, और कैसे गाती है, मधुरता से गाती है। मतलब उसकी वॉइस, उसकी ट्यून कैसी है, स्वीट है, मधुर है। और चूंकि ये गाने के बारे में बता रहा है, सिंग कैसे कर रही है उसका मैनर शो कर रहा है, तो ये क्या हो गया हमारा, एडवर्ब हो गया। चूंकि इस सेंटेंस में ये किसकी विशेषता बता रहा है, इसकी बता रहा है, जो कि क्या है, वर्ब है। क्या है, वर्ब। अब चलिए डेफिनेशन हो गया। डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हमने आपको बता दिया, क्या बता दिया, एग्जाम्पल बता दिया। इसके बाद नंबर आता है, किसका नंबर आता है, काइंड्स ऑफ एडवर्ब का। मतलब एडवर्ब को कितने भागों में बांटा गया है, चलिए देख लेते हैं। काइंड्स ऑफ एडवर्ब। इसके बाद ये एडवर्ब हो गया। एडवर्ब हम कहते किसको हैं, पहला टॉपिक हमने कवर कर लिया जो अभी आपको दिया गया है कि आज हमको कौन-कौन से टॉपिक कवर करने हैं, जिसमें हमने सबसे पहले जान लिया, क्या जान लिया कि एडवर्ब है क्या, डेफिनेशन क्या है उसकी, और कैसे हम पहचानेंगे, कैसे हमको पता चल जाता है कि एडवर्ब कहाँ पर होगा सेंटेंस में। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, जान लेते हैं सेकंड टॉपिक के बारे में जो हमें जानना है, क्या है काइंड्स ऑफ एडवर्ब, यानी एडवर्ब के कितने भाग होते हैं। तो देख लेते हैं kinds of adverb. Kinds of adverb, adverb के कितने भाग होते हैं, एडवर्ब को कितने भागों में डिवाइड किया गया है, एक्सेट्रा एंड एक्सेट्रा। तो एडवर्ब के कितने भाग होते हैं बेटा? वैसे एडवर्ब को अगर काइंड्स ऑफ एडवर्ब के अकॉर्डिंग डिवाइड किया जाए तो एडवर्ब को छह भागों में रखा गया है, जिसमें सबसे पहला है हमारा एडवर्ब ऑफ टाइम, ये हो जाता है फर्स्ट। दूसरा एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी, अभी हम छह लिख देते हैं, फिर छह आपको एक्सप्लेन कर देते हैं कि कैसे कौन सा होता है। पहला हो गया एडवर्ब ऑफ टाइम, दूसरा कौन सा हो जाता है हमारा adverb of frequency, adverb of frequency, ये दो हो गए। तीसरा कौन सा हो जाएगा हमारा एडवर्ब ऑफ प्लेस, ये एडवर्ब ऑफ प्लेस। इसके बाद adverb of manner, adverb of a place, adverb of a manner, adverb of degree, adverb of degree, adverb of reason, last adverb of reason. चलिए बच्चों, तो देख लेते हैं इसको। जैसा कि अभी हमने दो मिनट पहले आपको बताया था जब हम डेफिनेशन बताने जा रहे थे, तो हमने आपको बताया था कि किसी भी वस्तु, किसी भी थिंग के बारे में अंदाजा उसके नाम से लग सकता है कि उसके अंदर हमें क्या मिल सकता है या क्या हो सकता है। अब जैसे यहाँ पर कह, कहा जा रहा है एडवर्ब ऑफ टाइम, तो बात किसकी हो रही? टाइम की हो रही। यानी जहां पर हमें समय का पता चलेगा, जो एडवर्ब समय को मॉडिफाई करते हुए विशेषता बताएगा वही क्या हो जाएगा? एडवर्ब ऑफ टाइम हो जाएगा। कोई भी सेंटेंस जैसे हम ले लें और जिसमें हमें क्या हो, किसी वर्ब की विशेषता बताई गई हो और विशेषता बताने के लिए जिस, जिस एडवर्ब का यूज किया गया हो, अगर वो एडवर्ब किसके बारे में शो कर रहा है, कौन सी चीज को शो कर रहा है, टाइम को शो कर रहा है, तो निश्चित रूप से वहां पर वो कौन सा एडवर्ब कहलाएगा? एडवर्ब ऑफ टाइम कहलाएगा। जैसे कह दिया जाए, अभी एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका, ही केम here yesterday. अभी इसमें दो एडवर्ब हमें मिल गए हैं, लेकिन अब एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग जो जो सही है वो आप देखिए। इसमें दो एडवर्ब हैं, लेकिन हमें इस एडवर्ब के काइंड के अकॉर्डिंग जो सही है या जो इसके अकॉर्डिंग आए उसके बारे में देख लेते हैं। तो इसमें क्या है, क्या ही केम हियर, वो यहां पर आया, और कब आया? यस्टरडे। कब आया? यस्टरडे। यस्टरडे मीन्स कल आया। कब आया? कल। और कब आया मतलब व्हेन, और व्हेन क्या है, ये टाइम को शो कर रहा है, इसलिए यहां पर आया हुआ ये एडवर्ब यस्टरडे जो कि एडवर्ब है, कौन सा एडवर्ब होगा? एडवर्ब ऑफ टाइम होगा। I hope you understand what is adverb of time. तो जरूरी नहीं है कि यस्टरडे ही आए, देन आ सकता है, when then time है। यहां यस्टरडे आया, टाइम है, टुमारो टाइम है, टुडे टाइम है। तो कोई भी ऐसा वर्ड जिससे हमें ये पता चले कि सेंटेंस में ये जो काम हो रहा है, इस वर्ड से उस काम के होने का हमें समय पता चल रहा है, हमें उसका टाइम शो हो रहा है, उससे हमें उसके कार्य के होने का समय पता चल रहा है कि कब उस कार्य को किया गया, कब वो कार्य हुआ, तो वहां पर कौन सा एडवर्ब हो जाएगा? एडवर्ब ऑफ टाइम। दूसरी बात कर लेते हैं एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी की। अब फ्रीक्वेंसी क्या है? फ्रीक्वेंसी को वैसे हम बारंबारता बोलते हैं, आवृत्ति बोलते हैं। तो एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी में कौन सी चीज होगी? यानी जब किसी कार्य को हम क्या कर रहे हो, रिपीट कर रहे हो, रिपीटेडली अगर कोई काम हमने किया या बिल्कुल नहीं किया, तो वहां पर उस एडवर्ब को क्या कहेंगे? एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी कह लेते हैं। जैसे एग्जांपल देख लेते हैं उसका, ही ऑलवेज कम्स लेट। अभी जैसे किसी के बारे में कह दिया जाए he always comes late, he always comes और कैसे आता है? लेट आता है। He always comes late, this one, he always comes late. अभी यहां पर देखिए, जैसे ये हो गया, ये इसका यही एग्जाम्पल है, किसका? फ्रीक्वेंसी का। कैसे पता? ही वो, कम्स ये हमारी वर्ब है, वो आता है। कैसे आता है? लेट आता है। पहली चीज तो ये हो गया। और दूसरे लेट कब आता है? तो ऑलवेज, हमेशा। वो कब लेट आता है? हमेशा लेट आता है। यानी लेट आने की जो उसकी हैबिट है वो आज या एक बार की नहीं है, रेगुलर वे में है और बार बार है, इसलिए ये कौन सा एडवर्ब हो जाएगा? Adverb of frequency. Understand? Okay, now पहला हो गया एडवर्ब ऑफ टाइम, दूसरा एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी। अब तीसरे का नंबर है एडवर्ब ऑफ प्लेस। प्लेस स्थान, यानी कोई ऐसा एडवर्ब जो सेंटेंस में आए और हमको ये बताए कि वो किसके बारे में बात कर रहा है, किसी स्थान के, किसी प्लेस के बारे में बात कर रहा है, तो वहां पर निश्चित रूप से कौन सा एडवर्ब होगा? एडवर्ब ऑफ प्लेस होगा। जैसे कह दिया जाए what I found, I found a pen, I found a pen, और मुझे कलम मिली। कहां मिली? I found a pen under the chair, I found a pen under the chair. तो ये अंडर द चेयर यानी चेयर के नीचे, this one is the place, और ये प्लेस कहाँ है? चेयर के ठीक नीचे। तो जहां पर प्लेस के बारे में बताया जाएगा वो कौन सा एडवर्ब हुआ? एडवर्ब ऑफ प्लेस हुआ। जहां से हमको स्थान के बारे में पता चला वो एडवर्ब ऑफ प्लेस हो जाएगा। इसके बाद एडवर्ब ऑफ मैनर। तो एडवर्ब ऑफ मैनर में हम देख लेते हैं, मैनर क्या है? तरीका। जैसे जो काम सब्जेक्ट कर रहा है, सेंटेंस में सब्जेक्ट यानी कर्ता के द्वारा जो काम किया जा रहा है, जो भी काम हो रहा है, उस काम को किए जाने का, होने का तरीका कैसे है, यानी वो किस वे से उस काम को कर रहा है, उसी को हम कह देते हैं मैनर। जैसे आप लोगों ने देखा होगा जब बहुत सारे लोग सोते हैं तो नॉइजली शोर करते हैं, और वो शोर कहाँ से आता है? उनकी नाक से आता है। सेम सेंस उसको हम एग्जाम्पल में अगर ले, ले लें और कह दें क्या, सी सी स्लीप्स, सी स्लीप्स कैसे? साउंडली, She sleeps soundly. अब वह सोती है, ये हमारा वर्ब हो गया। और अब यहाँ पर साउंडली क्या है, इस सोने का तरीका है, यानी उसके सोने का तरीका कैसा है, वो सोती है, कैसे सोती है, साउंडली, खर्राटे ले ले करके, यानी आवाज करते हुए, खर्राटे लेते हुए। तो एक मैनर है इस काम को होने का, सो करने का। और जहां पर मैनर की बात आएगी वहां पर कौन सा एडवर्ब, एडवर्ब ऑफ मैनर होगा। चलिए, तो ये हो गया हमारा एडवर्ब ऑफ मैनर, यानी जहां से हमें कार्य के होने का वे पता चले। क्या पता चले, वे। जैसे यहां पर इसका way sleep, way was the way to sleep her, तो the way to sleep her that is soundly, she sleeps soundly. सोती है तो आवाज आती है, खर्राटे ले लेकर के सोती है। तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, कौन सा एडवर्ब, मैनर। इसके बाद डिग्री। अब ऐसा ये नहीं है कि कोई डिग्री आपको दे दी गई है, किसी डिग्री की बात कर रहा है, हम पास हो गए, डिग्री मिल गई, etcetera and etcetera, that is not the point. Then the main point is that adverb of degree means an adverb which tells us, जो हमें बताए किसी अवस्था के बारे में ना, स्थिति के बारे में जो व्यक्त करे, वही क्या है हमारा एडवर्ब ऑफ डिग्री है। जैसे जैसे हमने आपको नाउन में एक चीज बताई थी, क्या बताई थी कि एक आपको बता दिया गया था काउंटेबल नाउन, एक आपको बता दिया गया था अनकाउंटेबल नाउन, और हमने कहा था कि जब एब्स्ट्रैक्ट को क्या कर लेंगे, यूज करेंगे किसमें, अनकाउंटेबल में। जैसे हैप्पीनेस, तो हैप्पीनेस के बारे में आपको बताया गया था कि हम दुखी एक और दो नहीं होते, या खुश हम एक और दो नहीं होते, तो इसकी डिग्री होती है। जैसे डिग्री क्या होती है कि इसको हम मापते हैं तो किस में मापते हैं, कम या ज़्यादा में, बहुत में, बहुत कम में, एक्सेट्रा में, तो उसी को हम कहते हैं एडवर्ब ऑफ डिग्री। और वो जैसे कह दिया जाए he looks, he looks very happy. अब यहां पर देखिए बच्चों, ये जो हमारा सेंटेंस है ही लुक्स, वो दिखाई देता है, ये वर्ब है, ये आपका एडजेक्टिव है, और इसी एडजेक्टिव की विशेषता कौन यहाँ पर बता रहा है, ये बता रहा है वेरी, और इसलिए ये क्या हो गया हमारा एडवर्ब हो गया। क्योंकि आपको बता दिया गया पहले ही, एडवर्ब केवल वर्ब की तो विशेषता बताता नहीं, और जब केवल वर्ब की विशेषता नहीं बताता तो किसकी बताता है, नाउन, प्रोनाउन और इंटरजेक्शन को छोड़ करके जितने भी पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं वो सबको मॉडिफाई करता है। जैसे कि यहां किसको मॉडिफाई कर रहा है, एडजेक्टिव को मॉडिफाई कर रहा है, और एडजेक्टिव को मॉडिफाई कर रहा है किस रूप में, वेरी के रूप में। और ये वेरी क्या है, एडवर्ब।
और कौन सा एडवर्ब है? तो एडवर्ब ऑफ डिग्री है, क्योंकि ये इसकी अवस्था स्थिति को बता रहा है, इसलिए इसको कहते हैं एडवर्ब ऑफ डिग्री। इसके बाद लास्ट है बच्चों हमारा एडवर्ब ऑफ रीजन। रीजन से तो आपको पता ही है रीजन क्या है, जिससे हमें किसके बारे में पता चले, कारण के बारे में पता चले। वो हो जाएगा हमारा कौन सा, एडवर्ब ऑफ रीजन हो जाएगा। जैसे कह दिया जाए, थोड़ा सा बच्चों इरेज कर दें इसको तो साफ हो जाएगा। तो अब हम बात करेंगे किसकी, एडवर्ब ऑफ रीजन की। Adverb of reason, that is the last kinds of adverb. Suppose आपका घर कोई छोड़ के चला गया, आपको रीजन बताना है भाई काहे चले गए। तो काहे चले गए, उस काहे यानी क्यों को जब हम बताएंगे तो जिस वे में बताएंगे या जिस वर्ड को यूज करेंगे उसको बताने के लिए, अगर वो एक एडवर्ब है तो उसी को कहते हैं एडवर्ब ऑफ रीजन कहते हैं। जैसे she therefore, she therefore, she therefore left the place, left the place. अब यहां पर ये जो एडवर्ब है, इसलिए, देयरफॉर मीन्स what, इसलिए, और इसलिए मतलब किस लिए, मतलब कोई कारण पता चला, और जहां कारण पता चला वहीं पर क्या हो जाएगा, एडवर्ब ऑफ रीजन हो जाएगा। अंडरस्टैंड? अब बात कर लेते हैं तीसरे टॉपिक की, पोजीशन ऑफ एडवर्ब, यानी एडवर्ब को यूज करने की उसकी पोजीशन कितने वे में हो सकती है, तो वो केवल तीन में हो सकती है, और उन तीनों को हम क्या करते हैं, बारी-बारी से देख लेते हैं। पोजीशन में भी बच्चों यही तीन आते हैं, मतलब इसी में से मिला करके पोजीशन को थोड़ा सा अलग कर दिया गया है। जैसे जिसमें सबसे पहले हमारा मैनर हो जाएगा। अगर हम बात, सॉरी थोड़ा सा इसको भी इरेज कर दें बच्चों, ये जहाँ काइंड्स है यहाँ हम क्या कर लेंगे, पोजीशन कर लेंगे, Position of adverb, this one, position of adverb. अब पोजीशन ऑफ एडवर्ब में हमें तीन जानना है, एक मैनर, दूसरा टाइम और प्लेस हो जाता है, और तीसरा जो उसमें सबसे पहले पढ़े हैं फ्रीक्वेंसी। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं पोजीशन ऑफ एडवर्ब में जो पहला हमारा है वो सबसे पहला कौन सा है, एडवर्ब ऑफ मैनर।
एडवर्ब ऑफ मैनर है जिनका यूज हम एज अ पोजीशन कर सकते हैं। दूसरा एडवर्ब ऑफ टाइम और प्लेस है, टाइम और प्लेस है। और तीसरा adverb of, adverb of frequency, frequency. ये हो गया हमारा तीन पोजीशन ऑफ एडवर्ब, यानी एडवर्ब को कैसे हम किस जगह पर यूज कर सकते हैं, किस वे में। मैनर, टाइम, प्लेस और फ्रीक्वेंसी, जिनमें से ये तीन विशेष हैं। अब इनको पता कैसे, मैनर हमने आपको पहले ही बता दिया कि मैनर क्या है, उसको यूज करने का वे, एक तरीका। टाइम और प्लेस यानी जब हम उसका यूज करेंगे किस वे में करेंगे, किसी टाइम स्थान को, समय को बताने के लिए या फिर प्लेस को बताने के लिए। और फ्रीक्वेंसी जब हम बात करेंगे किसकी, उस कार्य के होने वाले, होने की स्थिति, बार-बार होने की, पुनरावृत्ति की, तो वहां पर क्या हो जाएगा, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी। चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं तीनों का। जैसे आपको पहले ही बता दिया गया, मैनर क्या है, एक तरीका है, किसका तरीका है, काम को करने का। जैसे he, he run, he runs timidly, he runs timidly. अब यहां पर टिमिडली आ गया, ये किसको शो कर रहा है, मैनर को। और वर्ब है, इसको मॉडिफाई कर रहा है कि वो ही रन्स, वो दौड़ता है, कैसे दौड़ता है, टिमिडली, डरते हुए, डर करके भागता है। तो यहां पर ये टिमिडली क्या हो गया, मैनर हो गया। टाइम और प्लेस की बात करेंगे तो जहां पर समय या स्थान के बारे में आपको इंडिकेट किया जाएगा, आपको बताया जाएगा, और किसके, एक वर्ड, एक वर्ड ऐसे वर्ड के, के साथ, एक ऐसे वर्ड से जो किसका काम कर रहा होगा वाक्य में, एडवर्ब का कर रहा होगा। एग्जाम्पल इसका देख लेते हैं। मान लीजिए कोई एडवर्ब है, जैसे कह दिया गया my father will come here. Second वाले का एग्जाम्पल देख लेते हैं, my father will come here. ये हो गया एग्जाम्पल आपका। अब जैसे देखिए इन दोनों को एक साथ कर लेते हैं, इसको और इसको, क्वेश्चन को और किसको, क्वेश्चन हो गया हमारा और पढ़ते भी साथ साथ चलते हैं। टाइम और प्लेस की बात कर रहे हैं हम। चलिए टाइम और प्लेस को एक मिनट के लिए दूर कर देते हैं, हम बात कर रहे हैं एडवर्ब की। ये हमारे पास एक सेंटेंस है और हमें इंट्रोड्यूस करना है, इस पूरे सेंटेंस से फाइंड आउट करना है where is the adverb and which type of adverb at that is. तो चलिए अब अगर इसको हम डिवाइड कर लें तो यहां से इसका डिवीजन हो गया, इसमें ये दोनों हमारी पूरी वर्ब हो गई, बचा हुआ सब्जेक्ट हो गया, ये सब्जेक्ट ये वर्ब, और ये क्या है हियर, ये है एडवर्ब, इसी को कह देंगे एडवर्ब। क्यों कह देंगे? क्योंकि यहां पर कहा गया my father will come, मेरे पिताजी आए, तो आने को जो मॉडिफाई कर रहा है कहां आए, यहां आए, यहां आए, एडवर्ब हो गया। अब ये तो क्लियर हो गया कि ये एडवर्ब है, कौन से टाइप का एडवर्ब है ये जानने के लिए हम देखते हैं कि इस हियर से पता किस बात का चलता है। हियर मीन्स यहां, यहां मतलब कहां कोई ना कोई प्लेस है जहां पर वो अभी है और जहां की बात कर रहा है, तो कोई ना कोई प्लेस है, और जब प्लेस की बात होगी तो ये कौन सा एडवर्ब हो गया, एडवर्ब ऑफ प्लेस। ये ऐसे ही अगर टाइम की बात करेगा तो कौन सा हो जाएगा, एडवर्ब ऑफ टाइम। हालांकि ये सारी चीजें हमने आपको पहले ही बता दी हैं। एक एग्जांपल और देख लेते हैं इसका। She she did this work, she did this work when yesterday. उसने इस काम को किया था, कब किया था, कल किया था। तो कल क्या है, टाइम को, टाइम का पता चल रहा है, when means कब और कब मीन्स कल। तो जहां कब आए, कब से समय का पता चल रहा है और समय का पता चल रहा है, तो ये एडवर्ब कौन सा हो जाएगा, एडवर्ब ऑफ टाइम हो जाएगा। अंडरस्टैंड? चलिए आगे देख लेते हैं। अब हो गया हमारा कौन सा कवर, मैनर हो गया, प्लेस हो गया, टाइम हो गया। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, किसका देख लेते हैं, फ्रीक्वेंसी का। जैसे फ्रीक्वेंसी क्या है, हमने आपको पहले ही बताया कि जिसमें पुनरावृत्ति हो, जिन जिनमें चीजों को दोहराया जाए, एकदम से मना किया जाए, वो क्या है, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है। ठीक है, अब देख लेते हैं इसका कोई एग्जाम्पल। जैसे दे फैन They often late for the class, वो क्या हो जाते हैं, they often late for the class. अब यहाँ पर एक चीज आई है लेट, देरी होना, ये क्या है, यहाँ पर हम बात करते हैं तो ये क्रिया हो गई। हम कहीं पर जाते हैं, कैसे हो गए, लेट हो गए, देर हो गई हमें। और देर को भी जो मॉडिफाई कर रहा है, देर हुई, चलिए आज हो गई, एक दिन चल गया। ऑफन प्रायः देरी से जाते हैं, यानी ये पहला दिन नहीं है, ऐसा हर अल्टरनेट डे पर होता रहता है। नहीं अल्टरनेट डे पर हो रहा है तो दो चार छः दिन में एक बार हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि this is the first and last time. तो यहाँ पर ऑफन क्या कर रहा है, बता रहा है किसको, इस लेट को मॉडिफाई कर रहा है, और इसलिए ये एडवर्ब हुआ। और कौन सा एडवर्ब हुआ, फ्रीक्वेंसी का। अभी यहाँ पर मान लीजिए एनफ का यूज कर दें किसी चीज को बताने के लिए, तो एनफ क्या हुआ, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी हुई। ऑलवेज क्या हुआ, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है, हमेशा, जैसे हमेशा और उसका जस्ट अपोजिट नेवर, कभी नहीं, तो कभी नहीं भी क्या हो जाएगा, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी हो गई। अब हमने ये देख लिया एडवर्ब क्या है, काइंड्स कितने होते हैं, पोजीशंस कैसी होती हैं, यानी कहां कहां पर हम उसका यूज कर सकते हैं। अब इसके बाद नंबर आ जाता है क्वेश्चंस का, कि कैसे क्वेश्चंस हमें मिलेंगे और कैसे हमको उसको फाइंड आउट करना है, कैसे हम उसके उसको सॉल्व करेंगे, कैसे पहचानेंगे। तो चलिए दो चार क्वेश्चंस मैं आपको यहाँ पर करके दिखा देता हूँ कि कैसे हमें उनको पहचानना है। पहली चीज, इसके बाद क्या करेंगे, आप को अभी टास्क दे दिया जाएगा उससे रिलेटेड, आप खुद पहचानोगे और हमें बताइएगा। चलिए, the police caught the thieves, दो चार एग्जाम्पल मैं आपको यहां पर बता दे रहा हूं। The police caught the the police caught the thief, the police caught the thief suddenly. पहला एग्जाम्पल, एक और देख लेते हैं। The police caught the thief suddenly. Mathematics is a very difficult subject. Mathematics is a is a very difficult What subject. ये हो गया। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, एक हो गया, दो हो गया, तीन। एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, वॉक क्विकली, वॉक क्विकली। चलिए तीन एग्जाम्पल हो गए बच्चों। देखिए पहला, the police caught the thief, police ने चोर को पकड़ा, यहां तक तो ठीक था। अब चोर को पकड़ा और कैसे, सडनली, अचानक, यानी पकड़ने का जो तरीका था सडन आया और पकड़ लिया, तो ये हमारा क्या है, पार्ट्स ऑफ स्पीच, कौन सा, एडवर्ब। दूसरी चीज, mathematics is a very difficult subject. Difficult क्या है, एडजेक्टिव है, किसका, मैथमेटिक्स का। अब एडजेक्टिव की भी विशेषता कौन बता रहा है, कितना कठिन है, बहुत कठिन है। तो एक मेजर हो गया, ये हमारा क्या है, एडवर्ब। कौन सा, फ्रीक्वेंसी अभी बात की, सॉरी कौन सा, डिग्री अभी हमने बात की थी इसकी, डिग्री की कम ज्यादा। तो और इसके बाद ये वॉक क्विकली, तेजी से चलो, यानी यहां पर कैसे चलें, तेजी से। तो कैसे मतलब क्या, मैनर, और मैनर शो किया जा रहा है, उसके चलने का तरीका बताया जा रहा है कि कैसे चले, वॉक क्विकली, तेजी से चलो। तो ये क्या है, एडवर्ब ऑफ मैनर है। तो इस तरह के क्वेश्चंस हमको मिलते हैं, इस तरह के क्वेश्चंस हमें सॉल्व करने हैं, उनमें से ये देखना है कि कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है। क्योंकि आज का लेक्चर, लेक्चर ही बेस्ड ऑन था, कहाँ बेस्ड ऑन था, today's lecture is based on adverb, so these are the examples of adverb. और हम जान रहे हैं कि एडवर्ब का एग्जाम्पल है तो इजीली पहचान लिए, इजीली खोज लिए कहाँ पे है। लेकिन जब हमको एग्जाम में मिलेगा तो ऐसा नहीं है कि वहाँ पर क्या कर दिया जाएगा, आपको बता दिया जाएगा कि आप एडवर्ब ढूंढिए, आप नाउन ढूंढिए, प्रोनाउन ढूंढिए या वर्ब ढूंढिए। उसमें तो आपको केवल और केवल क्या कह देगा, find out the parts of speech in the sentence. कौन सी पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो ढूंढिए, कहाँ है वो ढूंढिए। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको ढूंढने होंगे। अब चलिए कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको दे देता हूं, वो आपका टास्क होगा, आप हमें बताइएगा कि उसमें कहां पर एडवर्ब है या कहां पर पार्ट्स ऑफ स्पीच का यूज किया गया है, कौन सी पार्ट्स ऑफ स्पीच है और कहां पर है। चलिए तो हम आपको बता देते हैं कुछ सेंटेंसेस जिस जो आप क्या करेंगे, मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि कहां पर है ये, कौन सी पार्ट्स ऑफ स्पीच है और उसका यूज कहां पर किया गया है। चलिए, ही डज नॉट, कुछ एग्जांपल्स मैं आपको यहां से दे दे रहा हूं। He does not like cold water, आप लोग इसको सॉल्व करिएगा और बताइएगा। He does not like cold water. This one is the first example. One more, he doesn't like cold water. The beggar was shivering with cold. Cold दो बार हो जाएगा तो इसको रहन देते हैं, एक और देख लेते हैं। Indu gave me some advices. Indu, Indu teaches us regularly. Indu teaches us regularly. One more example, walking, और चलिए एडवर्ब का ही साथ, लेकिन अभी आप तो बोल भी दिए कि एडवर्ब का दे देंगे तो आप इजीली करेक्ट कर लोगे। तो कुछ इसमें क्या करते हैं, मिश्रित सेंटेंस आपको दे देते हैं, आपको figure of speech find out करना होगा। He, he laughed at, he laughed at me, he laughed at me yesterday, he laughed at me yesterday. एक और देखिए, फोर्थ, पांच क्वेश्चंस आपको दे देते हैं जो आप क्या करोगे, फाइंड आउट करिएगा, जिसमें आपको ये बताना होगा कि कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है या अगर एडवर्ब है तो कहां पर है। सी, सी केम बिफोर मी, और एक अपने अकॉर्डिंग दे देते हैं, I have given, I have given enough task To you. So these are the examples. आप इसको देखिए, पढ़िए, सोचिए और फिर हमको बताइएगा कि इन सारे सेंटेंसेस में कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है और अगर पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडवर्ब है तो वो कहाँ पर है। फाइंड आउट करिएगा, सोचिएगा, समझिएगा और फिर बताइएगा। कहाँ बताना है आपको, कमेंट बॉक्स में आके बताइएगा कि इसमें कहाँ पर है। इसी के साथ हम आज की इस क्लास को क्या कर देते हैं, ख़त्म करते हैं और उम्मीद करते हैं कि सबको ये हमारा आज का लेक्चर बेहद पसंद आया होगा। अगर आपको यह लेक्चर पसंद आया है तो आप प्लीज़ इसे शेयर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और उनसे कहिएगा कि हमारे इस लेक्चर को या हमारे इस वीडियो को आएँ, पढ़ें, देखें। Thank you.